हालो व्रीवन आम राजीव और हमनों डिसकस कर रहे हैं अलफाबेटिकल ओडर में ए और ए में आज हम डिसकस करेंगे सेट 12 जिसमें हमारा वर्ड है एकलाइट एकलाइट वर्ड को देखते हैं तो इस वर्ड का जो पार्ट आफ स्पीच है वो क्या है वो हमारा नाउन है तो वर्ड का जो पार्ट आफ स्पीच है वो नाउन है प्रणाइशन में इसको का को बहुत हलका सर प्रणाउस करते हैं इसलिए इसको प्रणाइशन हो जाता है एक लीडर किसी भी लीडर को अटेंड करने या उस लीडर को असिस्ट करने के लिए जो विक्ति होता है उस विक्ति को हम लोग एकलाइट कहते हैं हिंदी में इसको हम सहायक या फिर पादरी सेवक कहा जाता है पादरी सेवक इसलिए कहते हैं क्योंकि जाता देखिए सोट का ओरि औरिजनली इट वस एक्सक्लूसिवली अटांग फॉर परसन असिस्टेड़ प्रिस्टेड़ प्रिस्टेड़ मास यानि कि जो पादरी होता था जब वो मास में जाता था लोगों से बातचीत करने के लिए उनको सुनता था या फिर वो अपनी प्रीज को देता था तो उस समय जो उसकी सेवक होते थे जो उसको सेवा करने वादे लोग होते थे उन सभी सेवकों को उन लोगों को एकलाइट के नाम से जाना जाता था यूँकि वो लोग सभी लोग एकलाइट कहलाते थे तो आज के रीट में एकलाइट का जो मेनिंग निकल के सामने आता है वो में आ गई है कि पादरी के साथ चलने वाए लोगों को एकलाइट कहते हैं उसको आफ फीगर में भी देख सकते हैं दो इसांपल मैंने अलग से लिए हैं आपको समझाने के लिए आप पॉपलर प्रोफेसर डाइन विद फ्यू आफ हर एकलाइट्स यानि कि एक पॉपलर प्र असेच करते होंगे हर जीगर तो ऐसे बहुत aux लोग होते हैं रिधाएट आपको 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 ऑप जीगर को और चेएंगे तो उसके बहुत से लोग जो की उसको एसको असे साथ में में वाले और उसकी बातों को समझने वाले ऐसे बहुत से उसके followers होंगे जो आपको बहुत सी निवस्टीज में मिल जाएंगे तो देखिए और इजनी भी हमें देख लिया है स्नानिम के तोर पे आप decibel या फिर follower दो simple word है देखे decibel और follower दो word ऐसे हैं आप सिशे हैं आप follow करते हैं बट जो इने उस वेक्ति के पास हो बट अकलाइट जो होता है वो जनली उस वेक्ति से उसका physical touch जादा होता है और physically वो उसको जादा assist करता है अंटर्यम में आप quarterfious word यूज कर सकते है quarterfious actual में देखा जाए तो यह leader होता है chorus का chorus समझते हैं chorus जहां पर जो लोग गबगाना कहाते ही तो साथ में जो team होती ही जो साथ में उसको assist करती है उस team का जो leader होता है वो quarterfious होता है तो कॉरिफियस basically leader है उस team का और जिस तरह से light उस team का member होगा उसी तरह से leader होगो हम कॉरिफियस कहेंगे तो आगे देखे आज मैंने आपको आगे दो question दिये हुए बहुत ही आसान से question है एक बार देखिएगा आपको answer एक बार में शमझ में आ जाएगा कल मैंने accretion को लेकर के दो सवाल पूचे थे लोगों ने बहुत अच्छी आशर दिये और कफी अच्छा लग रहा है मुझे आप answers कर रहे हैं और आज देखें तो यहाँ पर बात कहीं पहला आपका आशर अक्रेटिव हो जाएगा अगर कोई भी कमपनी अपना गोथ अच्छीव करती है धीमे धी में expansion करते हुए धीमे धी में आगे बढ़ रही है तो उस कमपनी को हम लोग अक्रेटिव हो लेंगे और कोरल रीफ हैनी के मूंगे की चर्टान धीमे धीमे वो आगे बढ़ती है धीमे धीम उसको जो dead bodies है कोरल्स के वो उसमे जमा होते रहते हैं तो इस तरह से जो एक layer बनती जाती है उसको हम लोग accretion कहते हैं यह हमने कल कवले slide में देखा था अब कल जो हम लोग बढ़ देखेंगे वो आपका अड़र होगा और इस तरह के से आप देखते रहिए और सीखते रहिए मेरे साथ English Thank you for watching us